जैसा कि आप देख पा रहे हैं भारीबारिस मुखलाधार भारीबारिस 18 अगस्त 2018 को खोने जा रही है अत्य अधिक जिसको हम कह सकते हैं और प्रदेश में भारीबारिस का अनुमान जो है मौसंदी भाग में बताया था और वो सही साबित हो रहा है आप देख सकते हैं कि भारीबारिस एक किसम से जल प्रले अगरिया बारिस एक घंटे तक होती रहती है तो प्रदेश में जल प्रले आने की अशंका बने हुई है मौसंदी भार के अनुस्तार उन्होंने बताया था कि 17 तारिफ को बारिष का अनुमान है, जब कि 17 तारिफ को भी काफि ज़्यादा बारिष हुई है, जिस कारण हावा भी अभी चल रही है, हावा से और ज़्यादा स्टिती दिगड़ने का अनुमान है, तो लोगों से यही अनुरोध है कि अपने जानमाल की सुरक्षा स्वाइम करें, तट बंद की तरफ ना जाएं, ताकि नदियों में जो बड़ा जलस्तर है, वो कहीं आपको खत्रा ना बन जाए, इसलिए नदियों की तरफ ना जाएं, खेती के लिए तो भारी नुक्सान होना तैह माना जा रहा है, ऐसा लग रहा है कि किसानों की स्थिती भी इस बहर से उनुरोध है, भनेवाद है,